नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है अक्षय। आज हम review करेंगे new Bajaj Pulsar N150 का। 2024 वेरिएंट है ये। टू colours के अंदर आती है, इबोनी ब्लैक और pearl arctic white. Ebony black colour आप अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। प्राइस की बात करें, ये आपको पड़ती है मात्र one lakh twenty one thousand four hundred forty nine rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे Shri sant Bajaj का। अगर आपको बजाज का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना हो, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है, दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए, विजिट कीजिए Shri sant Bajaj hisar के अंदर। चलिए शुरू करते हैं आज का review. Dimension से यहाँ पर आपको wheel base 1.3 metre, seat height आपको 790 mm, ग्राउंड क्लियरेंस आपको 165 mm, कर्व वेट आपको 145 केजी मिलता है बाइक के अंदर। एरोडायनामिक डिज़ाइन है बाइक का और आपको थ्री डी ग्राफिक्स मिलते हैं टैंक के ऊपर, जिससे आपकी बाइक की लुक स्पोर्टी लगती है। चलिए मैं आपको की दिखा देता हूँ बाइक की। की कुछ इस प्रकार की आपको देखने को मिलेगी। की के ऊपर आपको बजाज का लोगो दिया जाता है। टू कीज आती हैं, बहुत ही अट्रैक्टिव हैं दिखने में भी। चलिए शुरू करते हैं फ्रंट से। यहाँ पर आपको इंडिकेटर दिए गए हैं, ये देखिए। यहाँ पर लगेगी आपकी नंबर प्लेट, ये थोड़े से ग्राफिक्स, एलईडी डीआरएल दिए जाते हैं आपको, और ये आपकी bi projector LED headlamps. On होने के बाद कुछ इस प्रकार की लुक आएगी हेडलैम्प और डीआरएल की। बात करते हैं फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। यहाँ पर आपको दिया जाता है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, जिसका ट्रैवल डिस्टेंस है थर्टी वन एम एम। कुछ इस प्रकार का आपको दिखता है फ्रंट मडगार्ड, एबीएस की ब्रांडिंग, रिफ्लेक्टर दिए जाते हैं आपको दोनों साइड। फ्रंट ब्रेक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दी जाती है 210 mm की disc brake. Single channel ABS आता है बाइक के अंदर। एमआरएफ के tyres हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको 90, 90, 17, 49 पी ट्यूबलेस tyres देखने को मिलेंगी Bajaj Pulsar N150 के अंदर। कुछ इस प्रकार का एलोय का लुक है, ये देखिए स्पोर्टी एलोय व्हील्स हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो आपको 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस दी जाती है। ये आपका अंडर बॉडी प्रोटेक्टिंग काउल, ये आपका हॉर्न, और ये आपका गार्ड साइड में। इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 149.68 सीसी का single cylinder four valve engine, जो प्रोड्यूस करता है 14.5 पीएस 8500 आरपीएम पर, और टॉर्क आपको 15.5 न्यूटन मीटर का देखने को मिलता है 6000 आरपीएम पर। इंजन कवर के ऊपर आपको बजाज का लोगो दिया जाता है। और ये आपका किक, आप बाइक को किक से भी स्टार्ट कर सकते हैं। ये आपका footrest, rear brake pedal, under body exhaust आता है। यहाँ पर आपको कार्बन फाइबर फिनिश दी जाती है। ये देखिए थोड़े से graphics grey red and white के। एयर सर्कुलेशन के लिए आपको होल दिए गए हैं छोटे छोटे। कुछ इस प्रकार का आपको टैंक दिखता है। टैंक के ऊपर आपको फेयरिंग दी जाती है। यहाँ पर आपको डार्क क्रोम में पल्सर लिखा हुआ मिल जाएगा, जो बाइक की लुक को और भी प्रीमियम फील करवाता है। टैंक की बात करें तो यहाँ पर आपको 14 लीटर का टैंक दिया जाता है। इबोनी ब्लैक कलर आप अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। और ये देखिए ग्राफिक्स, ब्लैक कलर का फ्यूल लिड आता है। ई ट्वेंटी कंपेटेबल है Pulsar N one fifty twenty twenty four edition, जिसका अर्थ है कि ये लोअर एमिशन प्रोड्यूस करेगी पिछली बाइक्स के मुकाबले। और यहाँ पर आपको U S B type A port दिया जाता है। कुछ इस प्रकार से आप ओपन कर कर उपयोग कर पाएंगे। मैट ब्लैक आपको हैंडल दिया जाता है और यहाँ पर लगेगी आपकी की। और आपको यहाँ पर new digital infinity console meter दिया जाता है, जो ऑन होने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का दिखता है। यह आपको शो करेगा neutral indication, gear shift indications, ABS projection, engine projection, speed, time, date, Bluetooth connectivity के साथ आता है, मोबाइल नोटिफिकेशन, और आपको राइड कनेक्ट ऐप के फीचर्स भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। Distance to empty fuel indication के साथ भी आता है। आपको trip A, trip B, average भी शो करेगा ये। लेफ्ट साइड पर आपको low beam, high beam switch, और जहाँ पर आपको एम दिया गया है ये आपका मेन्यू बटन है। उसी के नीचे आपको इंडिकेटर का बटन दिया जाता है। यहाँ से आप enter settings, Pulsar 5334, information, distance to empty, trip A, trip B, odo, यहाँ से स्क्रॉल कर पाएंगे आप।
उसके नीचे आपको दिया जाता है हॉर्न का बटन, ये आपकी हैंड ग्रिप, क्लच लीवर और ऐसे दिखता है आपका मिरर। राइट साइड पर आपको रेड कलर में engine cut on off switch दिया जाता है और उसी के नीचे आपको दिया जाता है इग्निशन स्विच ब्लैक कलर में। ये आपकी hand grip, front brake lever और ये आपका मिरर। कुछ इस प्रकार की आपको सीट दी जाती है, सिंगल सीट आती है। सीट के ऊपर आपको टेक्सचर देखने को मिलेगा, कंफर्टेबल सीट है, टू पर्सन इस पर इजीली सीट कर सकते हैं, कोई भी आपको इश्यू नहीं आएगा कंफर्ट से रिलेटेड। एन वन फिफ्टी के आपको यहाँ पर पैचिंग दी जाती है। मैट ब्लैक पेंटेड आपको ग्रैब हैंडल दिया जाता है। लॉन्ग जर्नीज आप अपनी इस पर कवर कर सकते हैं ईजिली। मैट ब्लैक पेंटेड आपको फुट रेस्ट दिए जाते हैं पिलियन के लिए। रेयर में आपको मिलता है मोनोशॉक सस्पेंशन। रेयर ब्रेक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक दी जाती है, ये देखिए। Rear tyre section 120 80 17 MC 61 P आपको मिलता है। और ऐसे दिखता है आपका रेयर में एलॉय व्हील, जो कि मैट ब्लैक पेंटेड ही मिलता है आपको। ये आपका अंडर बॉडी एग्जॉस्ट, देखिए बहुत ही नीट लुक प्रोवाइड करता है आपकी बाइक को। ये आपका रेयर मडगार्ड, रेयर टायर आपको वाइड मिलता है। ये आपका रेयर साइड गार्ड और यहाँ पर आपको दिया जाता है पिलियन फुटरेस्ट। बाइक के अंदर आपको five speed transmission constant mesh gear box दिया जाता है। ये आपका साइड स्टैंड, ये आपका डबल स्टैंड यहाँ पर आपको दिया जाता है। आइए अब मैं आपको दिखा देता हूँ आपको बाइक में रेयर में क्या मिलता है। ये देखिए, आपको एलईडी टेल लैम्प दिए जाते हैं जो कि ग्लिटरिंग इफेक्ट के साथ आती है। ऑन होने के बाद आपकी टेल लाइट कुछ इस प्रकार की दिखेगी, बहुत ही अट्रैक्टिव टेल लाइट है। ये आपके रेयर इंडिकेटर्स, यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर दिया जाता है, एलईडी लाइट दी जाती है जो कि नंबर प्लेट पर गिरेगी। यहाँ पर लगेगी आपकी नंबर प्लेट और कुछ इस प्रकार की लुक दिखती है रेयर में आपको।
तो बताइए आपको कैसी लगी new Bajaj 2024 Pulsar N150 ebony black colour में कमेंट सेक्शंस में। और अगर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आने वाली बेहतरीन वीडियोस के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को राम राम, जय हिंद, भारत माता की जय। हेलमेट अवश्य लगाइए जब आप टू व्हीलर को राइड कर रहे हैं और सीट बेल्ट अवश्य लगाइए जब आप फोर व्हीलर को ड्राइव कर रहे हैं। धन्यवाद।